फुल पिक्चर को WhatsApp Dp में कैसे सेट करें दोस्तों। अगर आप अपना फुल फोटो यानी फुल पिक्चर को WhatsApp Dp में सेट करना चाहते हो लेकिन सेट नहीं कर पा रहे हो तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखते रहिए। मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरह से आप अपना फुल फोटो को WhatsApp Dp में सेट कर सकते हो। सो आप इस वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिए। अगर आप इस वीडियो को पूरा वॉच कर लेते हो तो आप अपना फुल पिक्चर को WhatsApp Dp में आसानी से सेट कर पाओगे। तो आइए जानते हैं WhatsApp Dp में फुल पिक्चर किस तरह से सेट करना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा। एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल लैब। आप प्ले स्टोर पे जाके इस एप्लीकेशन को आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं इस एप्लीकेशन को पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ। अब मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ और ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। तो आप इसके ऊपर टैप करके इस टेक्स्ट को कर दीजिए डिलीट। और डिलीट करने के बाद दोस्तों आपको टैप करना होगा इसके ऊपर। उसके बाद आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कलर। आप इस पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आप कलर पे टैप करके किसी भी एक कलर को यहाँ से चूज़ कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे व्हाइट कलर को चूज़ करता हूँ। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप व्हाइट कलर ही चूज़ करिए। उसके बाद करना है राइट। फिर दोस्तों आपको टैप करना होगा इसके ऊपर। देन आपको यहाँ पे मिलेगा इंपोर्ट, आप इस पर टैप कीजिए। उसके बाद आपके फ़ोन में जितना भी फ़ोटोज़ होगा उन सभी फ़ोटोज़ आपके सामने आ जाएगा। तो आप जिस फोटो को WhatsApp Dp में सेट करना चाहते हो उस फोटो को सिलेक्ट कीजिए। और अगर आपको यहाँ पे अपना फ़ोटो नहीं मिल रहा है तो आप थ्री लाइन्स पे टैप करके जाइए इमेज पे। उसके बाद अपना फ़ोटो जिस फोल्डर में है उस फोल्डर में जाके फ़ोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ से फ़ोटो को सिलेक्ट करता हूँ और फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह पेज आ जाएगा। तो अगर आप अपना फ़ोटो को रोटेट करना चाहते हो तो आप इसके ऊपर टैप करके फ़ोटो को कुछ इस तरह रोटेट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे फ़ोटो को कुछ इस तरह क्रॉप करना है आपके हिसाब से। और फ़ोटो को क्रॉप करने के बाद आपको कर देना है डन। फिर दोस्तों आपको इसके ऊपर टैप करके फ़ोटो को एडजस्ट करना है और एडजस्ट करने के बाद आपको राइट साइड में जाना है। उसके बाद आपको देखने के लिए मिलेगा रिलेटिव पोजीशन, आप इस पर क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद आप इस पर टैप कर दीजिए। टैप करने के बाद दोस्तों आप कर दीजिए राइट। अभी दोस्तों फ़ोटो को करना है सेव। सेव करने के लिए टैप कीजिए इसके ऊपर। फिर आपको मिलेगा सेव एज इमेज, आप इस पर टैप कीजिए। देन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा डिफ़ॉल्ट, आप इस पर टैप करके अल्ट्रा को सिलेक्ट कर लीजिए। और सिलेक्ट करने के बाद सेव टू गैलरी के ऊपर टैप करके फ़ोटो को गैलरी में कर लीजिए सेव। और सेव करने के बाद दोस्तों अभी आपको इस एप्लीकेशन से आ जाना है बाहर और बाहर आने के बाद आपको जाना है WhatsApp के अंदर। फिर दोस्तों आपको थ्री डॉट पे टैप करके जाना होगा सेटिंग्स में। उसके बाद जाइए अपना प्रोफाइल में। देन आपको यहाँ पे फ़ोटो के ऊपर टैप करना होगा। उसके बाद मिलेगा पेंसिल, आप इस पर टैप करके जाइए गैलरी में। उसके बाद आपको यहाँ पे फ़ोटो जो है वो मिल जाएगा। और अगर आपको यहाँ पे फ़ोटो नहीं मिल रहा है तो आप जाइए फाइल मैनेजर में। उसके बाद फ़ोटो जो है उसको काट करके या कॉपी करके कोई दूसरा फाइल में रख लीजिए। और रखने के बाद आप जब भी फिर से जाओगे WhatsApp के अंदर तो आपको यहाँ पे फ़ोटो जो है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे फ़ोन में जो फ़ोटो है वो आ चुका है। तो मैं यहाँ से इस फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ।
और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फोटो जो है वो फुल साइज में आ चुका है। तो मैं डन के ऊपर टैप करके डीपी सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डीपी में फुल फोटो सेट हो चुका है। तो इस तरह से आप अपना WhatsApp Dp में फुल फोटो सेट कर सकते हो। सो यही था दोस्तों आज का वीडियो। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।